रजट अपनी मा मनूर्मा की चीख सुन फिर दोड़ा दोड़ा बाहर आता है और दीटता है कि घर का दर्वाजा खुला है और फर्ष पर कुछ लड़के और लड़किया मुर्गा बने हुए है और आसपास शराब की बोथले रखी है मा ये सब क्या है? ये मावाली लोग शराब लेकर दर्वाजा बीटन लगे थे इनको क्या पता घर में तेरी मा आ गई है अब दिल लीना हो गया इतना खुला माहौल है कि कोई भी मूँ उठाकर शराब की पेटिया लिए घुम रहा है ओए ठीक से मुर्गा बन मेरी कमर माफ कर दो माजी मैं अपसे कभी शराब को हाथ तक नहीं लगाऊंगा अरे मा मैं तो तुमको बता नहीं भोल गया ये लोग हमारे हाँ नीचे के फ्लैट वालों के महमान है अब वो लोग बड़े लोग हैं तो उनके वहाँ इतना सब खुला-खुला चलता रहता है तो कहां इन बेचारों के बीचे पड़ गई अच्छा तभी मैं सोचू मेरा मुन्ना ऐसे लफंडर दोस्तों के बीच रहता है रजट बोलना अपनी मा को ये जाने थे हमें अरे घलती हो गई भाई नहीं करनी कोई बाटी क्या ये तुझे कैसे जानती है वो ममी जी नीचे फ्लैट वाले लड़के का नाम भी रजट ही है बस हम शर्मा है और वो वर्मा तो बस इसलिए ही कन्फ्यूजन हुआ होगा चलो गई सब अपना अपना सामान लेकर नीचे सही पते पर जाओ चलो नो पाटी सजा इस ओवर रजट के दोस्त तो पटना की हिटलर अम्मा से पीचा छोड़ा लेते हैं मगर स्वीटी सास के आने से हो रही इस आफ़त से तंग आ गई थी बहू आज तो यात्रा करके इतना ठक गई हो न कि अगर आज रात के खाने में करे लेगी भुड़जी मिल जाए तो मजा ही आ जाए जी ममी जी जरूर अभी देती हो आपको मेरे हाथ का मजा तुम भी खाओगी रजट वो जाड़ पीस कर बोलती है नहीं ओ, वो मेरा तो पेटी भरा भरा है अरे, क्या खालिया ऐसा जो पेट भरा है? पक्का मुर्ग-फुर्ग खाया होगा बाहर अरे, कितना दूबला हो गया है बिचारा पता नहीं ठीक से खाना पानी भी मिलता होगा यह नहीं खाले बचवा आज आज खाले ये सब, कल से रोज मा के हाथ का चोखा, दाल भात और आलू भुचिया बना कर खेलाऊंगी, जा बहु बना ले हम दोनों के लिए, और तुझे जो पसंद हो वो भी बना ले रहा, वो क्या होता है, डेट फूड, डेट नहीं मा, डायेट फूड, हाँ हाँ वह अब देख मुझे तो अब जब तक सबजी सरसो के तेल में छुक कर महकती नहीं है, भाती ही नहीं है, वो जीरे की चरचर की आवाज, वो तेल के बुल-बुले, आय है है है, अरे बहु खड़ी ही है, अब क्या पूरी विधी ही सुन कर जाएगी, रेसिपी चोरटी, ही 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 जी मम्मी जी, जी रजट, और स्वीटी रजट को घूर कर किचिन में चली जाती है, एक बात पता, ये बहु क्या तुझे शुरू से ही नाम लेकर बुलाती है, हाँ मा, अब रजट नाम है तो रजट ही बुलाएगी न, तो करके नहीं बुलाएगी कुत्ते की तरह, राम राम राम राम, पती कुत्ता नहीं परमेश्वर होता है, और परमेश्वर को भला नाम लेकर बुलाते हैं क्या, हमेशा एजी, योजी, लोजी, सुनो जी ही बुलाते हैं, तुम भी ना मा, अजी, सुनते हो जी, जरा अंधर तो आना, रजट स्वीटी के पास जैसे ही जात वो तपाक से उसकी गर्दन पर चाकू लगा देती है। क्या दिक्कत है? अरे दिक्कत क्या है? मुझे तो कुई दिक्कत नहीं है, जान? तुम्हे नहीं, तुम्हारी मदर फ्रॉम बिहार पटना को मुझसे दिक्कत क्या है? अरे आये होई पूरत दिन नहीं गुजरा है और इनको मेरे हाथ के करेली की भाजी खानी है। मेरी प्योने भी खाई है कदे करेली की भाजी? एक्चुली, इट्स बुजिया, भाजी इस डिफ्रेंड। तुम मेरी ग्रामन मत सुधार हो अभी, वरना आज एक मर्डर तो तैह होगा, करेले का नहीं तो तुम्हारा। अरे रजट, तुम तो चानते हो ना, चार ब्रेट जलाकर तो मैं एक ब्रेट साफ सुत्री सेख पाती हूँ, मैं कैसे बनाऊंगी? क्या अफ़त है यार! शान्त छोटा भीम शान्त, तुमको इतनी मेहनत करने की जरूरत ही क्या है? हम अपने फेवरेट प्लेस से ओर्डर ही कर लेते हैं न, क्या बोलती है? खाना तयार इन 20 मिंडस अउनली! वाव रजट, वेरी स्मार्ट, चलो, लेट्स मेक ओर्डर! चटड़ादी हटी से मंगाते हैं, चार बटर नान, एक मुर्ग मुस्तलम और सलाट, बस! स्वीटी तभी रजट के गाल पर तम तमाता सा चाटा देती है! आ, आउच! बड़े पाटी चल रही है यहाँ पर, हाँ? पाटी चल रही है क्या? वो पंचाबी ढबा है, तुम्हारी महान अम्मा को घर का खाना है, कोई घर जैसा ढूंडो ना? हाँ, राइट, घर जैसा, घर जैसा, हाँ, मिल गया, मादीर सोई, और ये गया ओर्डर, प्रब्लम सॉल्व, खाना पैक होगा, तब तक मैं वही जाकर उसे रिस्टीव कर लेता हूँ हाँ, यार, फरना दर्वाजे पर डेलीवरी बॉय को भी मुर्गा बनवा देंगी मम्मी जी तो, मैं तब तक किचिन में परतन फीटती हूँ और रजट चला जाता है, मनोर्मा मजे से टीवी देखते देखते घर में घूमने लगती है, कि तब ही वो और सुईटी और रजट के बेडरूम में पहुँच जाती है, और वहाँ वो कुछ ऐसा देखती है, कि उसकी सुफूर से चीख ही निकल जाती है सुईटी खाना बनाने का नाटक करने के लिए किचिन में परात में आटा लेकर उसके साथ कुछती लड़ी रही थी, कि अचानक मनोर्मा की चीख आती है हे भगवान सुईटी रजट ये क्या है? सुईटी चीख सुनकर इतना घबरा जाती है कि परात उसके हाथ से छटक कर उलड़ जाती है और उसका पूरा चहरा आटे में सफेद भूद बन जाता है, वो भागती है और अपने बेडरूम में मनोर्मा को खड़ा पाती है ममी जी, आप यहां क्या हुआ? हाँ, अरे, डरा ही दिया मुझे, तुने ये चूने की सफेदी क्यों लगाई है? फेयर अन्वाइड लगाती है क्या या उसमें नहाती है स्वीटी? और वैसे ये क्या है? मनोर्मा पलटती है तो उसके हाथ में गुलाबी रंकी हतकडिया होती है हे राम, कमरे में हतकडिया? अब सच-सच बताओ, तुम दोनों मैंसे कौन खूफिया पुलेस है? या कहीं तु कोई आतंगवादी तो नहीं? सच-सच बता बहू, ये घर में हतकडिया क्या कर रही है? हाई हाई, मैंने तो अपने बेटे को बड़ा बरिस्तर बनाने को भेजा था, हमरा बेटा कहीं कोई कातिल चोड डागू तो नहीं बन गया, जो कहीं दिल्ली की तिहार जेल से फरार हो स्वीटी की चरम सीमा अब लांगी जा चुकी थी, वो जोर से चिलाती है अरे बस करो माता, बस करो, कितना जादा सोचती हो आप, चुप एकदम, एकदम चुप, अब कुछ नहीं बोलोगी अब सुनो, ये हदकड़ी पोलिस चोर वाली नहीं है, बल्कि हमारे खेलने के लिए है हैं, खेलने के लिए, क्या मतबल, तुम बालक हो क्या जो इससे खेलते हो, पिंकी से अरे बेटी, खेलने का इतना ही जी है, तो दे दो ना मेरी जोली में एक ठुक पोता मैं भी तो खेलनू उससे, अलललल करके मनोर्मा बड़बडाती हुई कमरे से बाहर चली जाती है, और स्वीटी जट से बाहर आकर, अपने कमरे की कुंडी करके फिर से किचिन में चली जाती है, कुछ तेर में रज़त खाना लेकर आ जाता है, और फटाफट मनोर्मा से नजरे बचा कर किचिन में घोस जाता है, त वो रजट को जो डर कोहुनी मारती है मनोर्मा चपाती उठाकर चपाती को इधर उधर तुमारी मार चपाती में क्या डून रही है भारत का नक्षा हाँ, भारत का नक्षा तो नहीं बना सकी मगर गैस की रोटी मैं कहां ही गैस की रोटी खाती हूँ ये सुनते ही स्वीटी मनूर्मा की खाने की प्लेट हटाने लग जाती है स्वीटी रजट को देख आँख मोती है और रजट भी बराबर ड्रामा करने लगता है मा तुम भी ना रुला दिया न विचारी को कितनी महनत से तो बनाई है इतना सब अच्छा अच्छा पहू तुरो मत मैं खा रही हूँ मैं तो बस एक बात और जानना चाहती थी कि वो तेल के छोक की खुश्बू और चर्चर की अवास तो बाहर आई ही नहीं देख रजट तुम्हारी मा को अब भी आवास चाहिए हरे मदर फ्रॉम बिहार हमारे घर में चिमनी लगी है चो ना खुश्बू बाहर जाने देती है ना चर्चर की अवास न धुआ तुम क्या जानो पटना के आगे तुम्हें कुछ सूझे नहीं और दिल्ली तुमको रा बड़ा मतबल नहीं था हाँ मैं थोड़ी पिछडी रह गई हूँ जानती हूँ इतना सब फैशन नहीं जानू चीजन में पर देख तो मैं खा रही हूँ ना और ये ले लिया पहला कौर आ आ आ आ आ मनोर्मा अपनी पहली बाइट तोड़ती है रजट सूझी मुँ फाड़े बस उसके रियक्शन का वेट करते हैं कि तभी मनोर्मा उस कौर को साइड में रख देती है ये पहला कौर विधाता के नाम दूसरा कौर गाय के नाम तीसरा कौर पक्षी के नाम चौथा कौर कुते के नाम पाचवा कॉर अब स्वीटी इरिटेट होकर किछिन में चली जाती है रज़त भी पीछे पीछे जाता है तुम्हारी मा है या काटून है काटून क्या चौथा पाचवा कर रही है खाना खाये न सीधे अभी तक एक बाइट नहीं ली बस खाने के साथ चिडिया और मैं दोनों मिया भी वे हैरान थे कि अब क्या आफातान पड़ी है देखिए अब कैसे पटना की सास ने दिल्ली की बहू की नाक में किया है दम देखते रहे एनम स्टोरीज थैंक्स फॉर वाचिंग प्लीज डो लाइक, शेर, सब्सक्राइब और कॉमेंट